दोस्तों, इस वीडियो में हम इस बात पर डिस्कशन करेंगे कि कैसे हम घर बैठे बैठे पाँच मिनट में paytm पर जाके personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक बार मैं आपको स्क्रीन पे पूरा का पूरा प्रोसेस भी दिखाता हूँ। ये सारा का सारा प्रोसेस कि आपको कैसे paytm app पर जाके personal loan के लिए अप्लाई करना है, ये सारा का सारा प्रोसेस इस वीडियो में हम देखेंगे। लेकिन ये सारा प्रोसेस हम देखेंगे वीडियो के अंत में। सबसे पहले हम ये तो देख लें कि जिस ऐप से यानी paytm से जो हम personal loan लेने जा रहे हैं उसका बेसिकली Rate of interest क्या है, processing fees मेरे से ये कितनी चार्ज करने वाला है। अच्छा जी, अब यहाँ से personal loan लेने का फायदा है भी या नहीं है, या फिर किसी दूसरी जगह से हमें personal loan ले लेना चाहिए। पहले इस बातों को सारी को हम एक तरह से मेन मुद्दे को डिस्कस करेंगे और अंत में देख लेंगे कि कैसे paytm app पे जाके आपको पूरा का पूरा personal loan के लिए अप्लाई करना है। अब देखो यहाँ पे स्क्रीनशॉट मैंने लगा दिया है, यहाँ पे बड़ा बड़ा लिखा हुआ है कि paytm पे जाके आप ज्यादा से ज्यादा पांच लाख रुपए तक के personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। अच्छा जी, बहुत अच्छी बात है। लेकिन एक चीज़ और भी मैं आपको बता दूं कि ये paytm अपनी जेब से आपको personal loan देने वाला नहीं है। आप ये सोचो ना कि paytm पैसे दे रहा है, paytm पैसे नहीं दे रहा। paytm के साथ टोटल चार वेंडर्स हैं, ये पैसे देंगे। एक तरह से जिसको बोलते हैं ना कि ये customer हो गया, ये paytm हो गया और ये हो गई चार कंपनियां, एक दो तीन चार। एक तरह से paytm जो है ना बीच में वो बोलते हैं ना कि ब्रोकर वाला काम कर रहा है कि आपके पास customer लेकर के आ रहा है, इन ऐप के पास customer को लेकर आ रहा है। ये चार ऐप कौन सी है? पहला हो गया हीरो, दूसरी हो गई टाटा कैपिटल, तीसरा आदित्य बिरला और चौथा ये पूनावाला करके। ये चार कंपनियां हैं जो personal loan बांटती हैं। paytm बस एक माध्यम है कि आप paytm के पास एक बहुत बड़ा customer बेस है, customer paytm पे जाएगा, अप्लाई करेगा और रीडायरेक्ट हो जाएगा इन चार कंपनियों पे। तो आप खुद समझदार हो कि जब भी हम कभी प्रॉपर्टी वगैरह खरीदते हैं तो ब्रोकर क्या करता है, एक परसेंट कमीशन लेता है ना, आपसे भी लेगा, मतलब खरीदने वाले से भी लेगा और बेचने वाले से भी लेगा, यही काम है ब्रोकर का। तो आप खुद समझदार हो कि paytm से फिर क्यों ले रहे हो, डायरेक्ट लेना ही है। अगर आपको पूनावाला इतनी अच्छी कंपनी लगती ही है तो डायरेक्ट पूनावाला से ले लो, डायरेक्ट आदित्य बिरला से ले लो। बल्कि मैं तो कहता हूँ कि इंस्टेंट loan ऐप क्या है कुछ, चलो क्या बताऊं, बस मैं आपको लेना है तो मेरा हमेशा ये मानना रहेगा कि बैंकों से लो, ठीक है, हम बैंक से अच्छा कुछ नहीं, बस एक चीज़ की गांठ पकड़ लो। और बेस्ट personal loan कौन सा है? अच्छा, बेस्ट personal loan क्या होता है? बेस्ट personal loan वो है जो मेरे को सबसे सस्ता Rate of interest दे, जो मेरे को processing fees कम से कम लगाए, जो कोई भी hidden charges ना रखे, जो ज़्यादा से ज़्यादा समय दे loan को भरने के लिए। अब मेरी इच्छा है भाई, चाहे मैं उसे छः महीने में उतार दूं, भले मैं उसे एक साल में उतार दूं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा जो पाँच पाँच साल के लिए मेरे को personal loan ले, personal loan का समय दे, वो मेरे लिए बेस्ट है। तो ऐसे ब्लाइंडली नहीं देखेंगे हम कि paytm से अप्लाई कर ही दिया, पहले पूरे फीचर्स को देखते हैं और अंत में देखेंगे कि paytm अच्छा है। देखो अच्छा, paytm भी अच्छा हो सकता है अगर मेरे को सस्ते से सस्ता Rate of interest दे दे, जो है आपकी processing fees कम से कम लगा दे। तो पहले paytm के फीचर्स को देखते हैं, अंत में देखेंगे फिर अप्लाई कैसे करना है। अब paytm बोलता है कि मिनिमम दस हज़ार रुपये का loan देता है और ज़्यादा से ज़्यादा पाँच लाख रुपये का loan देता है। समय कितना देता है मेरे को? अड़तालीस महीने, यानी बारह चौक अड़तालीस, यानी चार साल का मैक्सिमम मेरे को टेन्योर देता है personal loan को उतारने के लिए। Rate of interest कितना है, सबसे अहम बात कि Rate of interest क्या देगा। जैसे अभी मैं आगे दिखाऊंगा बैंकों के, चलो screenshot. Rate of interest Paytm ने कुछ नहीं, ये मैंने paytm से स्क्रीनशॉट उठाया है। ये साफ साफ बोलते हैं कि आपके cibil score के ऊपर डिपेंड करता है कि हम आपसे कितना Rate of interest charge करेंगे। हो सकता है हम आपसे पंद्रह परसेंट भी चार्ज कर ले, हो सकता है हम आपसे पैंतीस परसेंट भी चार्ज कर लें, हो सकता है फिर पैंतालीस परसेंट भी। देख इनकी बात से तो यही लगता है कि cibil score पे डिपेंड करेगा, हो सकता है सौ परसेंट भी चार्ज कर ले। भाई जो इन्होंने लिखा है मैं वही बोल रहा हूँ, अपने मन से मैं कुछ भी नहीं बोल रहा, ठीक है जी। बाकी मैंने स्क्रीनशॉट लगाए हैं यहाँ पे दो व्यक्ति के, ठीक है। पहले पहले स्क्रीनशॉट को देख लेते हैं। ये जब उनका personal loan paytm पे जाके अप्लाई किया गया तो यहाँ पे देखो दिखा रहा है कि अलग अलग किस्तें हैं, बारह महीनों के लिए भी loan ले सकते हो, अठारह महीनों के लिए भी ले सकते हो, ठीक है जी। अब यहाँ पे एक लाख रुपए का loan, एक तरह से मैंने कैलकुलेटर भी लगा दिया, ठीक है जी। तो एक लाख रुपए का loan जब लिया गया, अठारह महीने की किस्तें जो इनकी बन रही थी, एक तरह से ये बन रही थी सिक्स नाइन वन सेवन, और अगर एक साल के लिए लेते तो इनकी किस्त बन रही थी सतानवे सौ रुपये। यही चीज़ मैंने सेम कैलकुलेटर में डाली कि मंथली ई एम आई अगर सतानवे सौ रुपये भर रहा है, बन रहा है, तो यहाँ पे जो इंटरेस्ट बन रहा है, Rate of interest, वो बन रहा है उनतीस परसेंट। बाप रे, उनतीस परसेंट personal loan का Rate of interest बन रहा है। ये स्क्रीनशॉट उठाया गया paytm पे जाकर के, खुद अप्लाई करके वहाँ से उठाया गया, तो उनतीस परसेंट का Rate of interest बन रहा है। चलो Rate of interest हो गया, processing fees भी लग रही होगी। यहाँ पे देखो, यहाँ साफ साफ लिखा गया है कि एक लाख का तो loan है, लेकिन अमाउंट जो आ रही है वो आ रही है चौरानवे हज़ार छः सौ नब्बे रुपये, ठीक है जी। loan कितना है, एक लाख रुपए का, तो आपके चार्जेस कितने हो गए, पाँच पॉइंट इकतीस परसेंट के। बाप रे बाप, अब मान के चलो कि अगर processing fees और ये स्टैम्प ड्यूटी वैम्प ड्यूटी जो भी एक्स्ट्रा चार्जेस हैं वो पाँच पॉइंट इकतीस परसेंट लगा रहा है, तो लाख रुपए के loan के पीछे मेरे को सिर्फ और सिर्फ चौरानवे हज़ार छः सौ नब्बे रुपये बैंक में आए। सर पे loan चढ़ गया उनतीस परसेंट के हिसाब से, और सर पे loan चढ़ा एक लाख रुपए का। अब एक लाख रुपए के ऊपर उनतीस परसेंट के हिसाब से आगे मेरे को किस्तें भरनी है, तो मेरे हिसाब से तो बहुत महंगा Rate of interest है। चलो आगे देखते हैं, एक और अप्लाई किया गया, ये बीस हज़ार रुपये का loan था, बीस हज़ार रुपये के loan के लिए अप्लाई किया गया। यहाँ मैंने स्क्रीनशॉट भी लगा दिया है। इसकी जो ईएमआई बन रही है ना महीने की, वो बन रही थी छत्तीस सौ बयासी रुपये की, ठीक है। यहाँ पे देखो छः महीने के लिए ये loan दे रहा है, छत्तीस सौ बयासी रुपये की किस्त बन रही है, और यहाँ पे कैलकुलेटर में इसने दिखाया कि पैंतीस परसेंट का Rate of interest आ रहा है। वाह, पैंतीस परसेंट, कोई मजाक नहीं चल रहा, ठीक है। पैंतीस परसेंट का ये Rate of interest दे रहा है। और अगर यहाँ पे अमाउंट रिसीव्ड की बात करें तो बीस हज़ार के loan के लिए अप्लाई किया गया और खाते में जो अमाउंट आई है वो आई है अठारह हज़ार पाँच सौ दो रुपये। अब वही चीज़ हो गई कि बीस हज़ार का loan है, खाते में सिर्फ अठारह हज़ार पाँच सौ दो रुपये आए हैं, और क्या बोलते हैं इस हिसाब से जो आपका processing fees और स्टैम्प ड्यूटी वगैरह मिला मिला करके seven point four nine percent, बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। अगर मान के चलो एक एग्जाम्पल पकड़ो, सेवन पॉइंट फोर नाइन परसेंट, ठीक है, छोटे loan पे ना पता नहीं लगता, यही तो गेम है सारी की सारी, जो कोई समझता नहीं है। एग्जाम्पल आपको पता है क्या दिखाएंगे, अब ये देखो सेवन पॉइंट फोर नाइन परसेंट की मान लो इसको आठ परसेंट ही पकड़ लो आसान कैलकुलेशन के लिए हम, ठीक है, सेवन पॉइंट फोर नाइन परसेंट है, एग्जाम्पल के लिए आठ परसेंट पकड़ रहा हूँ। Rate of interest आ गया पैंतीस परसेंट। ये loan था छोटा सा, सिर्फ बीस हज़ार रुपये का, तो हमें दिख गया तो क्या फ़र्क पड़ता है, बीस हज़ार के पीछे अठारह हज़ार पाँच सौ दो रुपये दे दिए तो, तो क्या ही फ़र्क पड़ता है, है ना। फ़र्क पड़ता है सर, जब आप एक लाख का loan लोगे, ठीक है, और आपके अकाउंट में आठ परसेंट processing fees कट के सिर्फ बानवे हज़ार रुपये डालेगा और आपके loan सर पे चढ़ा देगा एक लाख रुपए का, और आगे आपको देना होगा पैंतीस परसेंट के हिसाब से। फ़र्क पड़ता है सर, जब हम दस लाख रुपए का loan लेंगे और आठ परसेंट की processing fees देंगे तो हमारे को, अब आप खुद कैलकुलेट कर लो, दस लाख रुपए के पीछे आठ परसेंट आपकी processing fees कट गई, यानी ये हो गया ऑलमोस्ट अस्सी हज़ार रुपये। अस्सी हज़ार रुपये कट गए और आपके अकाउंट में नौ लाख बीस हज़ार रुपये ही सिर्फ आएंगे, और आपके सर पे loan चढ़ गया दस लाख का, और आपको जो है पैंतीस परसेंट के हिसाब से जब पेमेंट देनी पड़ेगी, तो तब फर्क पड़ता है, ठीक है। तो ये जो भी इंस्टेंट loan ऐप्स है ना, ये आपको कभी भी एग्जांपल देख लेना, कभी भी ये क्या दस हज़ार का loan आपने लिया, उस पर चालीस परसेंट का Rate of interest लग गया, तो आपको लगेगा कि यार हज़ार रुपये से आठ सौ नौ सौ रुपये की तो किस्त बन रही है, क्या ही फ़र्क पड़ता है। फ़र्क पड़ता है सर, जब आप दस हज़ार की जगह एक लाख का loan लोगे, फ़र्क पड़ेगा जब आप पाँच लाख का loan लोगे। एग्जाम्पल ये छोटी सी अमाउंट का ही क्यों देते हैं आप? ये ये कभी भी जब चालीस percent rate of interest charge करना है तो ये बड़ी अमाउंट का क्यों नहीं एग्जाम्पल देते, क्यों नहीं ये बताते कि जी आप जब दस लाख का loan लोगे और चालीस परसेंट पे लोगे तब आपकी किस्त इतनी बनेगी और आपको इतना पैसा देना होगा, आपकी इतनी processing fees बनेगी। तो यहाँ से चलो, उनकी बातों में मत आओ। मैं ये नहीं कह रहा कि कोई भी ऐप या कोई भी चीज़ गलत है, ठीक है, जो मेरे को सबसे सस्ता Rate of interest देगी वो चीज़ ठीक है, ठीक है जी। अब मैंने यहाँ पे एक एग्जाम्पल लगाया है, चलो ये paytm वाली बात देख ली, ये मेरा खुद का एग्जाम्पल है। ये आईसीआईसीआई बैंक से मैंने loan लिया था तीन लाख सत्रह हज़ार रुपये का, यहाँ एक साल के लिए लिया गया था, ठीक है। यहाँ किश्त देखो अट्ठाईस हज़ार तीन सौ साठ रुपये, यही चीज़ मैंने कैलकुलेटर में डाली, यहाँ अट्ठाईस हज़ार तीन सौ साठ नहीं तीन सौ तिहत्तर, क्योंकि एग्जैक्ट अमाउंट मैच नहीं हो रही थी फिर, ठीक है। तो यहाँ अट्ठाईस हज़ार तीन सौ तिहत्तर रुपये जब डाला, एक तरह से ये मेरी जो किश्त है एक साल के लिए डाली गई यहाँ पे, ये देखो loan टेन्योर वन ईयर, तो Rate of interest निकल के आया थर्टीन पॉइंट फोर परसेंट का। तो यार आईसीआईसीआई बैंक भी तो थर्टीन पॉइंट फोर परसेंट का दे रहा है, और मैं यहाँ किसी बैंक को प्रमोट नहीं कर रहा, ना मैं इसका कोई लिंक आपको देने वाला कि इससे आप अप्लाई कर लेना। मतलब कोई भी बैंक हो, बैंक की बात कर रहा हूँ बस मैं सिर्फ, भाई बैंक भी तो सस्ते Rate of interest पे loan देते हैं। तो जब मेरे को बैंक से अप्रूवल मिल जाएगा, भाई आप अगर मान लो ये paytm को ही पकड़ लो, paytm मेरे को अगर बारह परसेंट पे यही loan दे देता तो मैं कह देता कि paytm बहुत अच्छा है या आईसीआईसीआई बैंक बकवास है, मेरे लिए मेरे लिए बकवास हो जाता। तो भाई जो देखो personal loan क्या है, personal loan कौन सा बेस्ट है, जहां मेरे को सबसे सस्ता Rate of interest मिल जाए, जहां मेरे को processing fees कम से कम मिल जाए, अच्छा जी, इसके अलावा समय टेन्योर ज़्यादा से ज़्यादा मिल जाए loan चुकाने के लिए, तो वही मेरे लिए बेस्ट है। कोई hidden charges ना हो वो मेरे लिए बेस्ट है। डायरेक्ट मिल जाए, देखो बैंक है क्या, अब आईसीआईसीआई बैंक पे गया तो डायरेक्ट हो गया ना, बीच में कोई बिचौलिया थोड़ी बैठा है। अब एक मैंने पीछे वीडियो बनाई थी फ्लिपकार्ट की, फ्लिपकार्ट ने एक्सिस बैंक के साथ टाई अप कर लिया सर, ठीक है, ये customer है, फ्लिपकार्ट के पास भरे पड़े हैं कस्टमर्स। अब फ्लिपकार्ट पे जब हम क्लिक करते हैं रीडायरेक्ट कर देता है आईसीआईसीआई बैंक के पास। यार मैं बीच में फ्लिपकार्ट के थ्रू क्यों जाऊं, या मैं डायरेक्ट ही आईसीआईसीआई बैंक से सॉरी एक्सिस बैंक से personal loan ले लूंगा, अगर मेरे को personal loan लेना ही है तो। तो खुद आप समझदार हो, ठीक है। आगे देखो बाकी कुछ एक personal loan और देख लेते हैं, बैंक कितने कितने देते हैं। एचडीएफसी बैंक का देखें तो ये बोलते हैं दस पॉइंट पचास परसेंट से इनके Rate of interest शुरू होते हैं और पच्चीस परसेंट तक जाते हैं। एक्सिस बैंक बोलता है कि हमारे personal loan के Rate of interest जो है वो ten point four nine percent से शुरू हो जाते हैं। आईसीआईसीआई बैंक के personal loan के Rate of interest दस पॉइंट पचास परसेंट से मैक्सिमम सोलह परसेंट तक जा सकते हैं। ऐसे ही एसबीआई बोलता है कि हमारे personal loan के Rate of interest eleven point zero five percent से स्टार्ट होते हैं। तो मैं हर वीडियो में ये बोलता हूँ कि हमेशा प्रायोरिटी रखो कि बैंकों से लो, बाकी ठीक है आप ये paytm personal loan का ये वीडियो देखने आए हो तो इस वीडियो में हम प्रोसेस ज़रूर डिस्कस करेंगे। तो एक बार मैंने सारा कुछ आपको बता दिया चिट्ठा पिट्ठा, जो भी एक तरह से सच्चाई थी। अब एक बार हम फटाफट प्रोसेस देख लेते हैं कि कैसे paytm से जो है अगर किसी को फिर भी स्टिल इंटरेस्ट है paytm से अप्लाई करने का, तो ये फटाफट देख लेते हैं कि paytm से हम घर बैठे बैठे कैसे personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब paytm से personal loan लेने के लिए सबसे पहले आपको अपनी paytm वाली ऐप को ओपन करना है, सर्च में जाना है, वहां पे जाके लिखना है personal loan, और ये जो आपके सामने personal loan का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सबसे पहले आपको इस personal loan के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप personal loan के ऑप्शन पर क्लिक करोगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। अब यहाँ पे अलग अलग लिमिट होती है, मैक्सिमम ये पाँच लाख का loan दे सकता है, लेकिन जैसे मान के चलो कि कभी तीन लाख का दिखा देगा, कभी पाँच लाख का दिखा देगा, बट ऑफिशियल वेबसाइट पे जो है पाँच लाख का दिखाता है। लेकिन कई बार जब हम ऐप को ओपन करते हैं तो वहाँ पे कई बार ये दिखा देता है कि तीन लाख के loan के लिए कोई एलिजिबल है मैक्सिमम, और कोई कभी कभी दिखा देगा पाँच लाख। तो ये पीछे से ही आता है कि कभी तीन दिखा देता है, कभी पाँच दिखा देता है, लेकिन ऑफिशियल वेबसाइट पे पाँच लिखा है। तो चलो कुछ ऐसा इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको गेट it now के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपने पैन कार्ड का नंबर एंटर करना है, नीचे अपनी डेट ऑफ बर्थ एंटर करनी है, फिर आपको अपनी ईमेल आईडी एंटर करनी है। ये सारी बेसिक डिटेल्स एंटर करने के बाद फिर आपको नेक्स्ट पेज पर बढ़ जाना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। यहाँ पे सबसे पहले ये बोल रहे हैं कि अगर आप जॉब करते हो तो सैलरीड, खुद का बिजनेस है तो सेल्फ एम्प्लॉयड, वो आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना। अगर सैलरीड हो तो यहाँ पे नीचे आपको अपनी कंपनी का नाम एंटर करना पड़ेगा। उसके बाद ये पूछ रहा है कि सालाना कितना पैसा आप कमाते हो। ऐसे ही नीचे आपका फिर होम एड्रेस पूछ रहा है कि आप किस पते पर रहते हो, जो भी आपका एड्रेस है वो आप यहाँ पे एंटर कर देना। सॉरी, नीचे पूछ रहा है कि आपका पर्पज ऑफ loan क्या है, तो इसमें आप पर्सनल यूज डाल सकते हो। उसके बाद ये सारी डिटेल्स एंटर करने के बाद नीचे फिर आपको कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे यहाँ पे ये दिखा रहा है कि मैक्सिमम तीन लाख के loan के लिए जैसे कोई एलिजिबल है तो इसे आप कम ज़्यादा भी कर सकते हो। तो एक बार आप पूरा ही सेलेक्ट कर लो, बाकी आगे तो पैन कार्ड से फेच करके फिर ये दिखाएगा कि मैक्सिमम आपको कितना मिलेगा। तो अभी के लिए तो बस ये बोल रहा है कि मैक्सिमम कोई तीन लाख का ले सकता है, तो आपको अगर कम की जरूरत है, पचास हज़ार की जरूरत है, तो यहाँ तीन क्यों सेलेक्ट करते हो, तो अभी यहाँ पचास कर दो। तो इसको आप देख लेना। तो अगर कोई तीन लाख ही सेलेक्ट करता है तो नीचे देखो यहाँ पे किश्तें भी दिखा रहा है कि अगर कोई जो है जी चौबीस महीने के लिए लेता है या अलग अलग देखो मंथ्स लिखे हुए हैं, कोई चौबीस महीने तीस महीने के लिए लेता है तो उसकी इतनी इतनी किश्तें बनेगी। तो सिंपली आपको नीचे एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे ये आपसे आपकी केवाईसी कंप्लीशन के लिए बोल रहा है, यानी जिसको भी loan चाहिए, अगर आप खुद ले रहे हो तो आपको अपना एक तरह से यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है टेक अ सेल्फी, तो यहाँ पे इसको ओपन करना है, अपना एक फोटो क्लियर क्लियर फोटो खींचना है, अपना एक तरह से स्पेक्स वगैरह रिमूव कर देना और क्लियर लाइट में आपका फोटो आना चाहिए। तो बेसिक सी बात है, जैसे ही आप अपना फोटो कैप्चर कर लोगे तो यहाँ पे देखो नीचे लिखा भी हुआ है टेक अ सेल्फी, तो जैसे ही आप फोटो वोटो कैप्चर कर लोगे जो भी बेसिक केवाईसी है वो एक, एक तरह से आपको कंप्लीट करनी है। उसके बाद फिर आपको नेक्स्ट पेज पर बढ़ जाना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे ये आपको बोल रहा है कि जो भी loan अमाउंट आपका अप्रूवल आपको जो मिलेगा वो कौन से बैंक में आप इसको रिसीव करना चाहते हो, ठीक है जी। तो यहाँ पे जैसे मान के चलो कि हमने loan अमाउंट कम ज़्यादा जैसे भी आपने करना है, जितना भी करना है वो आप सेलेक्ट पीछे आपने एक तरह से कर लिया। उसके बाद यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि किस बैंक में आप एक, एक तरह से loan को जो है loan वाला पैसा वो एक्सेप्ट करना चाहते हो। तो जैसे मान के चलो हमने यहाँ पे H D F C bank select कर लिया, तो H D F C bank में जो भी अकाउंट नंबर है वो यहाँ पे मेरे को एंटर करना पड़ेगा, उस जो मेरी ब्रांच है उसका आईएफएससी कोड यहाँ एंटर करना पड़ेगा। उसके बाद सिंपली मेरे को नीचे फिर प्रोसीड के ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे ये आपके पैन कार्ड से फेच करके आपकी जो एग्जैक्ट लिमिट है ना वो दिखाएगा। अब यहाँ पे मैं इसके आगे कंटिन्यू नहीं कर रहा क्योंकि मेरे को paytm से personal loan लेना नहीं है, ठीक है। तो मैंने बस आपको एक बेसिक प्रोसेस बता दिया यहाँ तक कि paytm से personal loan कैसे एक तरह से अप्लाई किया जाता है, क्योंकि मेरे को ऐसा लगता है कि paytm के पर्सनली मेरे को ऐसा लगता है कि paytm के Rate of interest बहुत महंगे हैं, इसलिए मैंने कंप्लीट लास्ट वाला जो प्रोसेस है वो छोड़ दिया। तो एक तरह से आप ऑलमोस्ट सारा प्रोसेस समझ ही गए हो। बाकी उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी। अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.